हेलो एंड वेलकम। आप सीख रहे हैं AWS organization. AWS organization के अंदर जो मेन सर्विस या कंपोनेंट्स हमें समझना है वो है SCP। SCP यानी Service Control Policy। और आज मैं फुल डिटेल में आपको समझाने वाला हूं किस तरह से Service Control Policy काम करता है। जहां तक मेरा नॉलेज है, इतना डिटेल में आपको SCP के बारे में वीडियो शायद ही कहीं मिले, क्योंकि हमें यह मालूम है कि कोई भी जो CloudFolks से सीखेगा उसको हमें मास्टर बनाना है। तो वीडियो पूरा देखिएगा और समझिएगा कि particular SCP Service Control Policy AWS organization के अंदर कैसे काम करती है। So let's start this. As always first हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन से कि भाई AWS organization के अंदर SCP का यूज केस या क्या काम होता है। SCP are rule that control what you can and cannot do in your AWS account. देखिए, दो चीजें यहां पे है। एक, आपका अपना AWS account है, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्टेड नहीं हो तो फिर आप जो चाहे मर्जी करो, आपका रूट यूजर कुछ भी कर सकता है। पर जैसे ही आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्ट कर लेंगे आपका AWS account, तो उसके बाद आपका कंट्रोल मेन AWS organization से होगा। और ये कंट्रोल हम कैसे डिसाइड करेंगे? यूजिंग SCP। आप ये कह सकते हो कि जो मेन AWS organization है वो इंडिया है और सभी स्टेट्स लाइक गुजरात, महाराष्ट्र, ये सभी स्टेट एक AWS account है। वो जैसे ही इंडिया के साथ कनेक्ट हुए, उन लोगों को कई रूल्स जो इंडियन गवर्नमेंट डिफाइन करती है, कई कंट्रोल्स जो इंडियन गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है, वो कंट्रोल्स को फॉलो करना पड़ेगा स्टेट वाइज। वही सेम सिनेरियो यहां पे है। एक बार जब आपने अपना AWS account main management organization से कनेक्ट कर दिया, उसके बाद SCP के थ्रू मेन मैनेजमेंट अकाउंट जो है वो कंट्रोल करेगा जितने भी मेंबर अकाउंट्स है उसको। They work at level of whole organization और स्पेसिफिक ग्रुप विद इन it. तो इंडिया लेवल पे जो पॉलिसी डिफाइन होगी वो SCP पे डिफाइन होगी। SCP can't give you new permission, instead they can only limit what's allowed. देखिए, अगर हम कोई मेंबर अकाउंट की बात करें तो वहां पे परमिशन देने के लिए हम क्या यूज करते हैं? I am user और रोल। तो आपने जो I am user या रोल से परमिशन दिया है ना, उस परमिशन को एट अपर लेयर यानी कि इंडिया लेवल पे कौन कंट्रोल करेगा? SCP. ये परमिशन देगा नहीं, जो परमिशन आपने आईएम यूजर को दिया है या आईएम रोल को दिया है उस पर्टिकुलर परमिशन को कंट्रोल करेगा। इसीलिए इसका नाम क्या है? Service control policy. Okay, you set up this rule from one central place and apply to all the users and role in the account they cover. तो इंडिया में पॉलिसी बनेगी तो जितने भी स्टेट्स है उसके ऊपर अप्लाई होगी। SCP यहां से जो हमने मेन ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी, राइट, यहां मेरा मेन ऑर्गेनाइजेशन है CloudFolks hub से, तो यहां से मैं जो मेंटेन करूंगा, जो भी SCP पॉलिसी में बनाऊंगा वो सभी मेंबर अकाउंट पे एप्लीकेबल होगा। A user without any IAM policy has no access even if applicable SCP allow all the services. देखिए SCP का काम कंट्रोल करना है, तो इससे आप अलाउ भी कर दोगे पर यूजर के पास कोई IAM पॉलिसी नहीं है, एट स्टेट लेवल आपको कोई परमिशन ही नहीं दिया है, आप सेंट्रल लेवल पे आपको परमिशन मिलेगा तो कुछ नहीं होने वाला। तो स्टेट लेवल पे पहली जरूरत है और स्टेट लेवल पे जो भी परमिशन दी है वो सेंट्रल लेवल पे क्या होगा, कंट्रोल होगा। Executivity, uh, of AWS organization, SCP are exclusive to AWS organization and can only be used when you are, have enabled organization in your AWS account. There are part of the service control feature offered by AWS organization. देखिए ये जो पॉलिसी है SCP, ये AWS organization के थ्रू ही आप एक्सेस कर सकते हो, आपको इनेबल करना पड़ेगा, पर SCP is limited to AWS organization. अब यहाँ पे मैं आपको समझाता हूं ये कैसे पूरी सिस्टम जो है वो काम करती है। हमने लास्ट वीडियो में ही समझा था कि ये मेरा मेन अकाउंट है which is having a name CloudFolks hub, और यहाँ पे हमने एक दूसरा AWS अकाउंट को ऐड किया था जिसको हम बोलते हैं मेंबर अकाउंट। ओके, तो सबसे पहले आपको AWS ऑर्गेनाइजेशन इनेबल करना पड़ेगा, फिर आपको मेंबर अकाउंट को इनविटेशन सेंड करना पड़ेगा। जैसे ही मेंबर अकाउंट जो है वो इनविटेशन एक्सेप्ट कर लेगा वो यहाँ पे आ जाएगा, और जिस अकाउंट से आपने इनविटेशन भेजा है वो हो गया मैनेजमेंट अकाउंट। ओके, प्रीवियस वीडियो में हमने ये पूरी प्रोसेस देख ली है, तो अगर आपको नहीं मालूम है तो आप वो वीडियो देख सकते हो। अब यहाँ पे जैसे ही आपका AWS ऑर्गेनाइजेशन इनेबल हो गया, आपने अकाउंट वगैरह डाल दिया, आप जब पॉलिसी में जाओगे तो देखिए यहाँ पे चार अलग-अलग पॉलिसी है। इसमें मेन है Service Control Policies और ये डिसेबल है। तो अगर मुझे ये कंट्रोल करना है, मुझे ये पॉलिसी से मल्टीपल मेरे जितने मेंबर है AWS अकाउंट है उसको मैनेज करना है, तो मैं यहाँ से इनेबल Service Control Policy करूंगा। अब पॉलिसी हम भी बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे सब कुछ देखेंगे, पर अभी हमने ये सीखा कि हम पॉलिसी यहां से इनेबल कर सकते हैं। नाउ की पॉइंट्स, ये पॉइंट्स आपको याद रखना पड़ेगा about SCP, layered architecture. SCP can be applied at different level within an organization, at root level, at OU level and at individual account. तो देखिए ये पॉलिसी आप रूट लेवल पे अप्लाई करोगे, दूसरा OU लेवल पे। अब एक काम करते हैं, पहले OU लेवल देख लेते हैं। देखिए जब आप यहाँ पे AWS अकाउंट में जाओगे तो ये है रूट लेवल, यानी यहां से स्टार्ट करते हैं। अगर पॉलिसी आपने यहां पे अप्लाई कर दी ना, तो जितनी हायरार्की है वहां पे ये अप्लाई होता जाएगा। वी कैन से दैट ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पॉलिसी अप्लाई की, यानी सबको, सबके ऊपर वो अप्लाई हो जाएगा। दूसरा, यहां पे हम OU भी बना सकते हैं। OU का मतलब क्या है, जैसे कई सारे, अ, अकाउंट एक ही डिपार्टमेंट में और सब पे पॉलिसी अप्लाई करना है, तो हम क्या करेंगे, जैसे मैं एक आर एन डी OU बना दूंगा और जितने मेरे आर एन डी के अकाउंट है वो उसके अंदर डाल दूंगा। अब पॉलिसी में अप्लाई कहां पे करूंगा, आर एन डी OU पे, तो धीरे धीरे जितने भी AWS account R N D OU में है उसके ऊपर वो अप्लाई हो जाएगा, राइट। तो कैसे करेंगे, देखिए यहां पे आपको पहले रूट सिलेक्ट करना है, go to the action and click on create new. देखिए यह है ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट, क्रिएट न्यू। अब यहां पे मैं नाम ही दे देता हूं आर एन डी। ओके, तो मैंने एक OU बना दिया आर एन डी। नाउ अभी इस पर्टिकुलर OU के अंदर कोई भी अकाउंट नहीं है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जब भी आपको इनविटेशन सेंड करते हो, आपको आपका जो AWS अकाउंट है वो रूट से कनेक्ट होता है। अब मुझे क्या है, मुझे इस अकाउंट को इस पर्टिकुलर आर एन डी डिपार्टमेंट में मूव करना है, तो मैं इस अकाउंट को सिलेक्ट करूंगा, न्यू डिपार्टमेंट को, एक्शन में जाऊंगा, यहां पे मैं करूंगा मूव, और ये हो गया हमारा आर एन डी, और हमारा अकाउंट जो था न्यू डिपार्टमेंट वो यहाँ पे मूव हो चुका है। ओके, अब कोई भी पॉलिसी जब आप बनाओगे SCP के अंदर, तो SCP का पॉलिसी का टारगेट होगा। उस टारगेट में आप कह सकते हो कि पॉलिसी अप्लाई करो रूट लेवल पे, पॉलिसी अप्लाई करो OU लेवल पे, या पॉलिसी आप डायरेक्टली पर्टिकुलर AWS अकाउंट लेवल पर भी इनेबल कर सकते हो। ये पूरी स्ट्रेटजी हम डिसाइड करेंगे कैसे होगा, पर धीरे धीरे। Policy apply at higher level affect all the entities within their scope. कैसे, मैं उसके लिए आपको बहुत सारे एग्जाम्पल देने वाला हूं, पर अगर इंडिया पे पॉलिसी अप्लाई होगी तो सभी लेवल स्टेट सिटी वाइज पर भी अप्लाई हो जाएगी। वही चीज यहां पर भी SCP काम करता है। Scope of application, And SCP restrict permission for IAM user and role in member account, including member account in root user. देखिए रूट को भी रिस्ट्रिक्ट कर देगा, राइट। हमने पहले जब IAM सीखा था तब मैंने आपको बताया था कि रूट अकाउंट अनरिस्ट्रिक्टेड है, सही है, गलत नहीं है, पर कब? जब रूट अकाउंट जो है वो इंडिविजुअल है, जब वो AWS ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्ट हो गया तो उसके बाद आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। प्रैक्टिकली हम देखेंगे, सीखेंगे। SCP affect only member account in the organization, they have no effect of user or role in the management account. ये एक बहुत ही काम की चीज है। देखिए ये जो मेरा अकाउंट ना क्लाउड फॉक्स, ये मैनेजमेंट अकाउंट है। कैसा मैनेजमेंट? यहां से मैंने सबको इनविटेशन भेजा था, राइट। तो ये जो सभी है, जैसे न्यू डिपार्टमेंट है वो मेरा मेंबर अकाउंट हो गया, और ये जो अकाउंट है ना मैनेजमेंट अकाउंट हो गया मेन, जहां से हमने इनविटेशन भेजा था। अब ये SCP इसको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकता है, बाकी जितने भी अपने मैनेजमेंट अकाउंट है वो उसको रिस्ट्रिक्ट कर सकता है। ओके, याद रखना है। Deny by default, SCP are deny base. Primary function is deny or restrict permission across account in the organization. देखिए आपको परमिशन तो कहां से मिलेगा? IAM user से मिलेगा या IAM role से मिलेगा। उसको कंट्रोल करना है तो ज्यादातर हम क्या करेंगे, डिनाई ही करेंगे। और इसका सिनेरियो क्या है मालूम है? वो मैथ्स इक्वेशन जैसा है, प्लस माइनस माइनस। अगर एक जगह से भी डिनाई आया ना तो सब कुछ deny. If permission is blocked at any level above the account, either implicitly or explicitly, a user or role in affect, affected account can't use this permission. Plus minus minus याद रखो, एक जगह पर से भी नेगेटिव डिनाई आया, सब कुछ deny. Now evaluation logic. When determining whether action is allowed, AWS evaluate SCP in conjunction with IAM. IAM से पहले परमिशन मिलना चाहिए। जैसे मेरा एक सोचो, अगर मेरे पास यहाँ पे एक न्यू डिपार्टमेंट है, उसके अंदर एक IAM यूजर मैंने बनाया, बाय डिफॉल्ट उसके पास परमिशन ही नहीं है। अब परमिशन है ही नहीं तो SCP क्या कंट्रोल करेगा? SCP कुछ कंट्रोल नहीं कर पाएगा। परमिशन होगी उसको ही कंट्रोल करना है, तो यही मेन काम है। An action must be allowed by IAM policy, यानी कि परमिशन होनी चाहिए, अलाउ होना चाहिए बाय IAM, और SCP में डिनाई नहीं होना चाहिए। तो आप कब काम कर सकते हो? आपके पास परमिशन होना चाहिए यूजिंग IAM यूजर, और हमारे पास जो है, अ, SCP लेवल पे डिनाई नहीं होना चाहिए, राइट। तो ये पूरा लॉजिक है उसका। हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको 8-10 एग्जाम्पल दूंगा जिससे आप पूरा लॉजिक समझ पाओगे।
अब तो let's talk about the default SCP. देखिए जब भी आप SCP में इनेबल करोगे, जैसे अभी मैं यहाँ पे गया पॉलिसी में और मैंने ये Service Control Policy इनेबल किया, राइट। जैसे ही आप इनेबल करोगे ना, यहाँ पे आपको एक पॉलिसी दिखाई देगी, फुल AWS access policy. अब ये पॉलिसी बहुत ही काम की चीज है और क्या यूज केस है वो समझते हैं। देखिए, automatically attached to all entities in AWS organization, allowing unrestricted access to the AWS services. तो देखिए यहाँ पे क्या होता है ना, बाय डिफॉल्ट अगर यहाँ पे मैं ब्लैंक कर दूं तो नया अकाउंट जैसे ही आएगा ना उसके पास कुछ परमिशन ही नहीं होगा। इसका मतलब है जैसे ही कोई नया स्टेट इंडियन, अ, टेरिटरी में ज्वाइन होता है उसके पास कोई परमिशन ही नहीं, तो कोई ज्वाइन ही नहीं होगा ना, क्योंकि आप बोल रहे हो कि भाई मेरा तो पूरे परमिशन लेकर आप चले गए। तो यहाँ पे क्या सिस्टम है, आप जब भी कनेक्ट हो गए ये फुल एक्सेस पॉलिसी आपको फुल परमिशन देगा। उसके बाद हम स्लोली SCP से रिस्ट्रिक्ट करेंगे, अपना SCP बनाएंगे। अब आप बोलोगे जो बोले वो दिखाई देना चाहिए, समझते हैं। देखिए यहाँ पे फुल एक्सेस पॉलिसी, अब यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे टारगेट्स, यानी ये पॉलिसी किस किस के साथ अटैच है। देखो ये पॉलिसी सबके साथ अटैच है, हमारे रूट के साथ अटैच है, आर एन डी जो हमने ओयू बनाया इसके साथ अटैच है, और ये दोनों हमारे AWS अकाउंट है उसके साथ भी अटैच है। और फ्यूचर में अगर आप कोई नया ओयू बनाओगे तो उसके साथ भी ये पॉलिसी ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएगी। कैसे? देखिए यहां पे मैं नया AWS अकाउंट तो नहीं बना सकता, पर मैं एक ऑर्गेनाइजेशन यूनिट बना लेता हूं। ओके, टेस्ट ORG क्रिएट। अब हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, हमारा जो सर्विस का हमने जो अभी AWS, सॉरी, टेस्ट ORG बनाया है, इसके साथ हमारी जो डिफॉल्ट SCP पॉलिसी है वो ऑटोमेटिकली अटैच हो ही जाएगी। देखते हैं टारगेट में जाएंगे, अभी नहीं आया, नो प्रॉब्लम, सिर्फ रिफ्रेश कर दो, आ जाएगा। देखो टेस्ट ORG आ गया, राइट। तो डिफॉल्ट पॉलिसी सबके साथ अटैच होती है और जब आप नए अकाउंट को अटैच करोगे तो उसको वो परमिशन देता है। क्या परमिट देता है? Permit all action and all the resources, ensuring that no SCP impose restriction at the outset. क्योंकि अगर आपको कोई भी अलाउ नहीं मिलता है ना, तो SCP का रूल है नो परमिशन मींस डिनाई। तो फिर जैसे ही आप अपना AWS अकाउंट अटैच करोगे उसके रूट यूजर को भी सब परमिशन चली जाएगी, तो फिर दिक्कत होगी। इसीलिए इन लोगों ने ये डिफॉल्ट SCP हमें दिया है। Serve as an upper limit on the permission, actual limit, actual access is identified by the IAM policy, or we can also create our default SCP. अब देखिए ये है ना SCP, थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, उसको समझना पड़ेगा कि इसकी इफेक्ट किस तरह से आती है। तो यहाँ पे मेरे पास अलग-अलग six plus two eight example है। इसमें से दो एग्जाम्पल है, how SCP work with allow and how SCP work with the deny. ये अगर आपको समझ में आ गया, six plus two eight, example है, अगर आपने ये समझ लिया तो इसका मतलब है आप SCP समझ जाओगे। प्रैक्टिकल भी करना है पर बाद में पहले ये समझना है। सबसे पहले how SCP work with allow, okay. तो देखिए ये पहला पॉइंट है जो आपको समझना है, how SCP work with allow, okay. अगर आपको कुछ भी रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है या नहीं कि कुछ भी चाहिए, परमिशन चाहिए, तो तीनों, ये रूट लेवल, ये रूट लेवल, ओयू लेवल और मेंबर अकाउंट पे अलाउ होना चाहिए। अलाउ, अलाउ एंड अलाउ तो ही मिलेगा। जो चीज ये तीनों, शायद होगा चार लेवल या पांच लेवल, जितने लेवल पे अलाउ होगा तो ही आपको फाइनल अकाउंट में अलाउ मिलेगा। अगर एक भी जगह पे अलाउ नहीं होगा तो फिर डिनाई हो जाएगा। अब आप बोलोगे वो कैसे, वो भी समझा देता हूं। देखो यहां पे इस पर्टिकुलर पिक्चर को आप देखो, आपका आइडिया क्लियर हो जाएगा। देखिए यहां पे क्या हुआ है, sorry sorry to interrupt you, I know that video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर अगर आप ये 100 days challenge के सभी वीडियोस पूरे देखना चाहते हो तो हम आपको दो ऑप्शंस दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन, हमारी वेबसाइट www.cloudfolkshub पे जाइए, वहां पे आपको एक 100 डेज यूट्यूब चैलेंज कोर्स मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करिए। हमारा प्राइस बहुत ही कम है, जस्ट 499 रुपीस। ये जो भी वीडियोस हम यहाँ पे यूट्यूब पे डालते हैं वही Full Video आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलेगा। 240 वीडियोस टोटल मिलेंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो हम आपको यूट्यूब के थ्रू देंगे। Now you can join our YouTube Elite membership program as well. ये मेंबर बनने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल CloudFolks Hindi पे जाइए, वहां पे एग्जैक्टली सब्सक्राइबर बटन के बाजू में आपको एक ज्वाइन बटन मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करिए। आपको मंथली सिर्फ और सिर्फ 89 रुपीस पे करना है और ये सभी वीडियोस आपको फुल तो वहां पे मिलेंगे ही अप टू 240, और कई सारे कोर्सेज जो हम फ्यूचर में डालने वाले हैं वो सब आपको मिलेंगे सिर्फ 89 rupees per month. I hope you will join this. Thank you very much. Goodbye.